So now S and P B S E P S U index. Hi this is Dev and watching Traders Diary और आज हम बात करने वाले हैं पी एस यू स्टॉक्स के ऊपर, क्योंकि कल है 27 मई मंडे का दिन और मार्केट ओपन होगा और आपके सामने वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी, क्योंकि आपका 4 जून से पहले आपका जो पोजीशन बनेगी और बिगड़ेगी वो इसी हफ्ते में होनी है, एग्जिट पोल से पहले। तो अभी अगर आप देखें तो 2020 से 16 अक्टूबर की अगर हम बात करें तो इस इंडेक्स का जो प्राइस था वो चार हज़ार चार सौ अट्ठावन था, जो कि इस टाइम देखें तो 21,301 का यहाँ पर प्राइस हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पर इंडेक्स का प्राइस ऑल टाइम हाई पर है। ऐसे में घटी बड़ी जो भी होगी वो बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिलेगी। हो सकता है 10% से बड़ा हो और हो सकता हो सकता है कि 10% से ज़्यादा की गिरावट हो। और यहाँ पर बहुत कुछ डिपेंड करेगा, यहाँ पर जो करंट गवर्नमेंट है वो कितने सीट से आ रही है, ये बात समझ लीजिए। इसमें पैसा बहुत लोगों का बर्बाद होगा और पैसा बहुत सारे लोगों का बनेगा भी, इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि आपकी ये जो वॉलेटिलिटी है वो आपके फंडामेंटल पूछकर नहीं आने वाली है। ये सब कुछ डिपेंड होगा न्यूज़ के ऊपर, न्यूज़ के ऊपर वॉलेटिलिटी होगी। इसमें शायद आपके जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस है वो पता भी ना चले, इतना ज़्यादा वॉलेटिलिटी यहाँ पर हो सकती है। क्रूशियल वॉलेटिलिटी आपके सामने देखने को मिल सकती है। इवन 4 जून को तो बहुत ही बड़ी वॉलेटिलिटी रहती है। हो सकता है कि आपका लो लेवल यानी कि लोअर सर्किट पर स्टॉक्स ओपन हो, और क्योंकि आपके मार्केट ओपन होने से पहले सीट की गिनती स्टार्ट हो जाती है, तो लोअर सर्किट पर आपके स्टॉक्स ओपन हो और खुलते ही यहाँ पर जो है आप बेचने को उतारा है और यहाँ पर स्टॉक्स जो है वो रिकवर हो जाए। ये हो चुका है। अगर आप देखें पिछला सिनेरियो तो इतना बड़ा वॉलेटिलिटी होती है, आप बेचने को उतरे पता चला स्टॉक रिकवर हो गया विद इन 1 मिनट। और यहाँ पर आप देखेंगे आपको मौका नहीं मिलेगा। एग्जिट पोल जब आ रहा है उस दिन छुट्टी है मार्केट की, और आप देखेंगे उसके नेक्स्ट डे तो यहाँ पर जो है आपको रिएक्ट करता हुआ देखेगा, वो भी 9:15 पर आप क्या ही बेचेंगे। अगर एग्जिट पोल आपके हिसाब से नहीं आया तो सारे स्टॉक्स जो हैं वो धड़ाम से गिरते हुए नजर आएंगे। ऐसे में आप क्या पोजीशन बनाएंगे, ये बहुत बड़ी बात है। आपको बेचने का मौका ही नहीं मिलेगा। अगर आप देखें खरीदने का मौका मिल सकता है, लेकिन खरीदने के लिए आगे बढ़ेगा कौन, ये एक सबसे बड़ी बात है। और अगर यहाँ पर एग्जिट पोल आपके हिसाब से आया तो आप खरीदेंगे क्या, क्योंकि स्टॉक्स जो है वो हायर साइड ऑलरेडी जो है वो ओपन होंगे। तो ये प्योर बैट है, आप देखेंगे ये 4-5 दिन ना बैटिंग वाले हैं मार्केट के अंदर। तो यहाँ पर जो एक वीक हैंड्स है वो थोड़े से दूर रहिए, ज़्यादा बेहतर होगा। 4 जून को अगर कोई बहुत बड़ी गिरावट आए आप चुपचाप से उस दिन बाई कर लीजिएगा, ज़्यादा बेहतर है। इन पी एस यूज़ में नहीं तो बाकी मार्केट में स्टॉक्स हैं, सिर्फ पी एस यूज़ ही ऐसा नहीं है कि देश चला रहे हैं। आप बाकी मार्केट के स्टॉक्स देखिए, वहाँ पर शायद आपको अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा मिल जाएगी और पूरे मार्केट पर इंपैक्ट होगा। अगर मार्केट धड़ाम हुआ ना, सभी स्टॉक जो है ना वो 10-10 20-20% यहाँ पर जो है सेल ऑफ में आ जाएं, क्योंकि एक जगह सेल ऑफ स्टार्ट होगा तो वो दूसरी जगह फैलेगा। तो ऐसे में आपको मौका ही मौका मिलेगा, बस अपनी लिस्ट तैयार कर लीजिए। S J, S J V N की बात करें तो S J में अभी क्या चल रहा है, सपोर्ट कहाँ पर, जिस जगह पर ये स्टॉक अभी है वहाँ से अगर आप देखें तो सपोर्ट कहाँ पर है, एक सौ चालीस रुपये पर। अगर ये एक सौ चालीस रुपये किसी कारण यहाँ पर जो है टूट गया तो दूसरा सपोर्ट कहाँ है, जहाँ पर आपके मूविंग एवरेजेस हैं और वो लेवल आता है एक सौ अट्ठाईस रुपये का। तो ध्यान रखिएगा नए लेवल को क्या पाने के लिए, ऑलरेडी जब मैं sjvn की बात कर रहा था एक सौ आठ, एक सौ नौ, एक सौ दो रुपये पर जब ये स्टॉक टूटा था, तो मैंने आपसे कहा था कि एक बार जो गैप फिल होगा, गैप फिल हो गया आपका, और उसके बाद यहाँ पर जो ठंडा पड़ा हुआ है ये स्टॉक, तो अगर और तेज़ी आई और तेज़ी बनी, अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा इस हफ्ते होना क्या है पता नहीं, फैक्ट यही है, क्योंकि यहाँ पर होगी बैटिंग और यहाँ पर लोग बनाएंगे पोजीशन और अपनी पोजीशन हटाएंगे, तो ये सब चलेगा मार्केट के अंदर। तो हो सकता है कि आपके सपोर्ट पर आए और सपोर्ट से घूम भी जाए, हो सकता है आपको जो है 128 का लेवल भी देखने को मिले और वापस से 140 का लेवल देखने को मिल जाए। तो इतनी हाई वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिलेगी। तो आपके ऊपर है कैसे आप पोजीशन बना रहे हैं। नया हाई कब बनेगा, जब ये नया हाई टूटेगा। ये आपका 168 के अराउंड का हाई है, जब ये टूटेगा तभी यहाँ पर कुछ बात बनेगी। और ये सब अनुमानित बात है, ये प्रिडिक्शन वाली बात है। वैसे ही मैं आपको बताऊं, यहाँ पर मनी पावर चलेगा और कुछ नहीं चलने वाला, आप ध्यान रखिए। BHEL में क्या है, BHEL में भैया ये जो ट्रेंड लाइन निकल रही है वो ट्रेंड लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। BHEL के अंदर काफ़ी इंटरेस्ट है लोगों का, तो ट्रेंड लाइन के हिसाब से सपोर्टिंग लेवल क्या है, 279 और 275। ये आपके लेवल जो है ना, अगर ऊपर से गिरा स्टॉक तो यहाँ से संभलने की कोशिश करेगा। अगर ये ट्रेंड लाइन टूटती है तो क्या होगा, काफ़ी ख़राब होगा। ऐसे में आपके पास एक मौका और मिलेगा जो कि है आपका 50 डेमा, वो आपका यहाँ पर पड़ेगा ऑलमोस्ट 265 रुपीज़ पर। तो ये इतनी गिरावट होते हुए देखने को मिल सकती है अगर गिरावट आई तो, ठीक है। और अगर यहाँ पर चल रहा है तो वो चल ही रहा है स्टॉक, तो ऐसे में आपका और रनअप दे जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा कि ये PSUs अगर चल जाए ना, चुपचाप से आंख मीच कर बेच कर निकल आइएगा, भले ही थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग करिएगा, लेकिन प्रॉफिट बुकिंग कर लेना 4 जून इलेक्शन रिजल्ट से पहले, एटलीस्ट कुछ बुक कर लीजिएगा, पूरा बुक ना करें तो। अब यहाँ पर बात आती है BEL। BEL बहुत यहाँ पर RSI अगर आप देखेंगे बहुत ही ज़्यादा ओवर बाउट हो चुका है स्टॉक, 297 पर आपको देखने को मिल रहा है। ऑलमोस्ट RSI जो है वो 90 के अराउंड है, 90 के अराउंड है, सॉरी 90% नहीं, 90 के अराउंड RSI है। सो दैट यहाँ पर कोई बहुत बड़ी जगह बनती नहीं है। बहुत सारे PSUs हैं जहाँ पर जगह नहीं बन रही होगी कहीं ना कहीं, मैंने RSI नहीं देखा, मैं BEL का देखा तो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर सपोर्टिंग लेवल क्या है, गैप ध्यान रखिए। अगर ये स्टॉक गिरता है ना, ऑलरेडी ऑल टाइम हाई पर चल रहा है, चलने को और भी चल सकता है, लेकिन अगर ये वाकई में अगर कोई मार्केट के अंदर गिरावट है, कहाँ पर आपको मौका मिल सकता है बाई का, कहाँ पर ये रुक सकता है, ये इंपॉर्टेंट है, हम ये बात कर रहे हैं। तो BEL का जो अभी एक का सपोर्ट है वो दो सौ साठ रुपये, जो कि गैप वाला है, ठीक है, इस जगह पर। अगर यहाँ पर भी नहीं टिक रहा है, 260 पर भी नहीं टिक रहा है, तब कहाँ पर, यहाँ पर दो सौ पच्चीस रुपये, जहाँ पर आपके मूविंग एवरेज है।
दो सौ पच्चीस रुपये। ये आपकी क्रिटिकल लेवल है, ये आपका सपोर्टिंग जगह है। 225 तक फिसल जाएगा अगर ये 260 भी नहीं टिकता है तो। और अब बात करते हैं nbcc के ऊपर, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टॉक है ये और काफ़ी कुछ लोगों का कहना है कि ये चल नहीं रहा है और बाकी वगैरह वगैरह, सो दैट यहाँ पर चल क्या रहा है, चलिए रहा है बहुत। ये ट्रेंड लाइन देखिए, ये ट्रेंड लाइन ब्रीच नहीं हुई ना, सीधी सी बात है, तो यानी कि स्टॉक जो है वो ट्रेंड में है, इस बात को आप समझिएगा, सपोर्ट ले लेके चलेगा। अब ये ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट है, ट्रेंड लाइन के सपोर्ट क्या है बॉस, ये आपका एक सौ छत्तीस रुपये, एक सौ पैंतीस रुपये, ये आपके ट्रेंड लाइन के हिसाब से सपोर्ट। वहीं आपका जो है वो फिफ्टी डेमा है, तो वो फिफ्टी डेमा का सपोर्ट क्या है, फिफ्टी डेमा का सपोर्ट है एक सौ उनतीस रुपये, ये आपका फिफ्टी डेमा के हिसाब से सपोर्ट है। इनिशियल सपोर्ट कहाँ है, इनिशियल सपोर्ट है आपके यहाँ पर, जो कि आपके लेवल्स हैं 143, 140 एंड लास्ट आपका R V N L. R V N L ने अच्छा खासा रिटर्न दिया। मेरा यही कहना था कि 400 के अराउंड आपको मिले तो थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करिएगा, शर्माइएगा नहीं बिल्कुल। किसी भी स्टॉक के अंदर अगर आपको पीएसयू के अंदर प्रॉफिट देखने को मिल रहा है सो दैट शर्माइएगा मत, वसूल करिए, क्योंकि वैल्यूएशन काफ़ी महंगी हो चुकी है पीएसयू की। ये एक इवेंट है और ये आप कह सकते हैं एक पाताल लोक में, ये चार पाँच या एक हफ्ते का जो टाइम है ये पाताल लोक जैसा है। यहाँ पर आदमी का जो पैसा है वो जलेगा और कुछ लोगों का पैसा बनेगा, ये आप कह सकते हैं। इसीलिए टाइमली आप देखिए, कोई अगर ऊपर फंसा हो तो वो देखेगा कि थोड़ा सा बेच बाच के बाहर निकले, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक बार इवेंट निकल जाएगा ना, ये बजट जैसा सिनेरियो है, बजट में जो हुआ, एक बार इवेंट निकला उसके चार पाँच दिन बाद इतनी तेज़ प्रॉफिट बुकिंग आई, कुछ ना कुछ तो रीज़न आ ही जाता है प्रॉफिट बुकिंग का, और प्रॉफिट बुकिंग आ गई। वापस से आपको वही लेवल्स देखने को मिले स्टॉक्स में जहाँ से चलते हुए नजर आए। ऑलरेडी मैं आपसे कहता रहा प्रॉफिट बुक कर लीजिए, लेकिन बहुत कम लोगों ने माना उस बात को और आपको देखने को मिला। रेल विकास निगम लिमिटेड के अंदर क्या है, इंपॉर्टेंट लेवल क्या है, इंपॉर्टेंट लेवल है बस यहाँ पर आपका भैया ये आपका आ, जो 290 का लेवल है, ये आपका गैप है और इधर ही आपका सपोर्ट है, दो सौ नब्बे रुपये पर सपोर्ट है, ये ध्यान रखिएगा। वैसे सपोर्ट तो ऊपर भी मिल जाएंगे, लेकिन स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आपका 290 है, ये आप देखिएगा। और आपका अगर ये लेवल भी नहीं बचता है तब क्या है, तो बॉस आपका 270 का जो लेवल है वो आपका मूविंग एवरेज के पास है, इतना तक यहाँ पर फिसल सकते हैं। चलने को तो यहाँ से भी चल सकते हैं, बट वही मैं आपको बता रहा हूँ कि सपोर्ट कहाँ पर है ये इम्पोर्टेंट है, ना कि कहाँ तक जाना है। और जाने की जगह वैसे भी पी एस यूज़ के अंदर बहुत सारे पी एस यूज़ हैं जिनमें बहुत कम है। ऐसा नहीं है कि पी एस यू कोई बहुत ज़्यादा ऐसी कंपनियाँ हो गई हैं जिन पर पूरा मार्केट तुल, तुल जाए और बस यही कंपनी है, बस ये कहकर आगे बढ़ जाए। तो इस बात को भी ध्यान रखना है। पी एस यूज़ हैं तो फेवरेबल ज़्यादा रहता है, क्योंकि पाँच साल बाद एक इवेंट आता है उसकी वजह से यहाँ पर है। और वापस हम देख रहे हैं ऑल टाइम हाई लग रहे हैं और काफ़ी सारे ऑल टाइम हाई को क्रॉस करके पी एस यू चल भी रहे हैं। जहाँ जहाँ दम है वहाँ वहाँ आपको देखने को मिला है, लेकिन इस वीक में थोड़ा सा बच के रहिएगा।
हो सके तो बाइंग अपॉर्चुनिटी के लिए बैठिए, ना कि बाइंग करके बैठिए, ज़्यादा बेहतर है। अगले पाँच साल का एक विज़न बना के रखिए, ज़्यादा बेहतर है। उन स्टॉक्स में पैसा लगाइए जहाँ पर आप आगे पाँच साल जो है वो रह सकते हैं, तो वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर है। और हो सकता है कि आपको उन स्टॉक्स के अंदर बीस बीस पच्चीस परसेंट की करेक्शन देखने को मिल जाए, तो ये पाँच साल में आने वाला मौका है। तो अगर आपको निचले लेवल पर मिल जाएगा और अगले यहाँ पर पाँच साल आपके लिए बेहतर निकले तो आप अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं। अच्छा यही होगा, अदरवाइज़ आप पैसा गंवाएंगे और उससे कुछ हासिल नहीं होगा, ये ध्यान रखिएगा। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। ये टोटली यहाँ पर बैटिंग चलेगी मार्केट के अंदर, आप इस बात को समझ लीजिए। उसमें कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस शायद आपको यहाँ पर जो है वो काम भी ना आए, अचानक से आपका रेजिस्टेंस इसका हिट कर कर आपको घूम गया, ठीक है। तो ये, ये बात कमी है, ये, ये बात समझिए। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। आप क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में और अब दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।